तो आम आदमी पार्टी आरोप लगा रही है कि बीजेपी अपने फायदे के लिए दिल्ली को तहस नहस करने में लगी है, लेकिन आम आदमी पार्टी ने यह भी कहा कि ये सब चुनाव के मद्देनजर है। तिरसठ लाख घरों को निशाना बनाया जा रहा है और उनको इसी तरह से तोड़ा फोड़ा जाएगा। लाइव तस्वीरें देखिए बगल में हम आपको दिखा रहे हैं जिस तरह से कार्रवाई का दौर ये लगातार जारी है, लेकिन जहां जहां पर ये बुल्डोजर की कार्रवाई की जा रही है, आम आदमी पार्टी के नेता विधायक लगातार वहां पर पहुंच रहे हैं और विरोध प्रदर्शन करते हुए भी दिखाई दिए। आम आदमी पार्टी के नेता यानी कि विधायक अमानतुल्लाह खान ने यह कह दिया कि ये कार्रवाई मैं तब तक करूंगा जब तक यहां पर रोक नहीं लगाई जाती। उन्होंने ये भी कह दिया कि अगर मेरी गिरफ्तारी से अगर गरीबों के मकान घर अगर बचते हैं तो मैं ये प्रदर्शन करूंगा। हालांकि कल के दिन उनको पुलिस ने गिरफ्तार भी किया और ऐसे में दिल्ली के डिप्टी सीएम ने भी आरोप लगाया है बीजेपी की बुल्डोजर वाली कार्रवाई पर। शाहीन बाग में आपको याद होगा जब बुल्डोजर वाली कार्रवाई हो रही थी तो वहां पर स्थानीय लोगों ने जमकर प्रदर्शन किया, बीजेपी के विधायक वहां पर पहुंचे, इसके बाद वहां पर इस कार्रवाई को रोक दिया गया। लेकिन आज के दिन शाहीन बाग में प्लानिंग है कि जुमे की नमाज के बाद वहां पर जमकर प्रदर्शन होगा। क्या इस प्रदर्शन से बुल्डोजर की कार्रवाई पर लगाम लगेगी? क्या ये रुकेगी कार्रवाई? ऐसा कहीं से भी दिखाई नहीं देता, क्योंकि एमसीडी पूरी तरह से मूड बना चुकी है कि जहां जहां पे अवैध अतिक्रमण दिल्ली में हुआ है वहां पर ये कार्रवाई की जाएगी। दिल्ली के स्थानीय लोगों ने भी कहा कि अवैध अतिक्रमण पर कार्रवाई जरूरी है। कल के दिन जब हमारे संवाददाता ने ग्राउंड जीरो पर लोगों से बातचीत की तो उनका यह कहना कि दिल्ली में जाम से हम इसीलिए जूझते हैं क्योंकि जगह जगह पर अवैध अतिक्रमण और लोगों ने निर्माण कर रखा है। तो दोनों पक्षों की अपनी अलग अलग राय है, लेकिन कुछ लोग ऐसे भी हैं जिन लोगों ने अपनी वर्षों की कमाई और पूंजी लगाई है दुकानों को और मकानों में बनाने में, उन्होंने भी जमकर विरोध किया है। सरिता विहार, मदनपुर खादर, तमाम वो इलाके जहां से अतिक्रमण अब हटेगा और बुल्डोजर चलेगा तभी।